वेलकम बैग तो माई चैनल नरू जाटा ब्लॉक दोस्तों किया मोटर की मिड्साइज SUV सेल्टोस के भारी सपलता के बाद किया मोटर लॉंच करने वाली है एक कॉंपैक्ट SUV जिसका रोड टेस्टिंग काफी बार देखा गया है इंडिया में और जिसका रेसेंट लिक या आरे हो तो प्लीज सब्स्ट्राइब कीजिए मेरे चैनल नरुज ओटा ब्लोग को और साथ मैं बैला आइकन का भी बटन दबा दीजे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुचे मैं हुई रोजाना आटो मोबाइल सेक्टर से जोड़ी नियूज, रिब्यूज, टेस्ट ट्राइब्स, वाकराउंड्स, कमपेरेजन, एसेसरीज आपसे साजा करते हैं रहतों तो चले दोस्तों स्टार्ट करते हैं दोस्तों 2019 अगस्त में किया मोटर्स ने इंडिया में एंट्री किया था एक मिड्साइज SUV सेल्टो से और जिसको कस्टमर्स का काफी अच्छा कासा रिस्पांस मिला और रिकॉर्ड तोड बिकरी भी हुई है अब किया मोटर्स 5th February 2020 को लॉंच करने वाली है 7-seater, 8-seater, 9-seater configuration में एक MPB और जिसकी booking भी open हो चुकी है और 1400 unit इसकी book भी हो चुकी है दोस्तों और जो कि डिरेक्ट कॉम्पीट करेगी टोईटा की इनोबा क्रिश्टा से दोस्तों Compact SUV चाने वालों के लिए एक और good news है दोस्तों क्योंकि किया मोटर्स बहुत ही जल्दी अपने एक Compact SUV को showcase करने वाली है 2020 7-12 February में आयो जित होने वाले Auto Expo greater no damn है और जिसका रिश्टाल्टी कंपनी ने इसका टीजर भी जारी किया दोस्तों कुछ इस तरों का टीजर यहाँ पे जैसे कि आप यहाँ पे देख पारे हो दोस्तों और जिसको भारतिया सडकों में काफी बार टेस्टिंग की दोरान देखा गया दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख पारे हो और जहां तक इसकी डिजाइन की बात करें तो दोस्तों यह काफी डिफरेंट रहने वाली है अपने सेग्मेंट में और अगर इसकी लाँज की बात करें तो मिड़ 2020 तक इसे इंडिया में लाँज भी कर दिया कंपनी ने इस सब Compact SUV का Code Name रखाता QII और जिसे Kia Sonate के नाम से भी जाना जाता है जहां तक Competitors की बात करें तो Kia Motors की इस Upcoming Compact SUV Kia Sonate का सीधा सीधा मुकाबला Tata Motor की Compact SUV Facelift Tata Naxon जिसे हाली में BS6 Engine के साथ उतार गया और Mahindra की XUV300 जिसे हाली में Global NCAP Crash Test में 5 स्टार की रेटिंग मिली और Hyundai की Most Popular Compact SUV Venue मारुती की Most Popular Compact SUV Vitara Breja और Ford की Most Popular Compact SUV Echo Sport से होने वाली है जहां तक इंजन की बात करें तो Kia की इस Upcoming Compact SUV Sonate REI PS6 Compliant 1 लीटर का 3 सिलेंडर टॉबचास पेट्रोल इंजन के साथ जो की 118 PSB की बावर 6000 आर्पेम पे और 170 NM का पीक डॉक जनिट करता है 4000 आर्पेम पे इसके अलाबा Kia Sonate REI PS6 Compliant 1.5 लीटर 4 सिलेंडर के 9 के डीजल इंजन के साथ जो की 113 PSB की पावर 4000 आर्पेम पे और 250 NM का पीक डॉक जनिट करता है 2750 आर्पेम पे ट्रांस्मिशन की अगर हम बात करें तो इसमें 6-speed manual and AMT gearbox का भी आप्शन उपलब्द होगा जहां तक Kia Motors की इस upcoming compact SUV की interior की बात करें तो अभी तक कोई तस्वीर सामने नहीं आई है लेकिन इसकी जो rear seats है उसमें आपको accessible headrest मिलेगी और Kia Celtos जैसी UVO connectivity option आपको दिया जा सकता है latest features के साथ इसके front seats में आपको ventilated seats provide की जाएगी जहां तक features की बात करें तो इसमें LED projector hand lamp, LED daytime running light, LED day lamp और आपको दिया जा सकता है 360 degree camera safety features की अगर हम बात करें तो इसके top end variant में आपको 6 airbag और lower variant में dual airbag और इसके लाबा ABS with EVD, reverse parking sensors, reverse parking camera, driver side and co passenger side, seat belt reminder, engine immobilizer, ice pick child sheet, increase keyless entry, start, push start, stop button जैसे premium features दिये जा सकते है और इस SUV में आपको मिलने वाले है 16 inch के diamond cut alloy wheel यह थी दोस्तो किया मोटर्स की upcoming compact SUV किया सोनेट के बारे में जानकारी आपको कैसी लगी नीचे comment section में जरूर बताईएगा दोस्तों और एक like तो बनता है दोस्तों चैनल को subscribe किये बगार बिल्कुल मत जाईएगा क्योंकि मैं अपनी चैनल पे रोजाना यूहीं आपसे साजा करता रहता हूं तो चले दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते एक नए वीडियो पे तब तक के लिए thank you दन्यबाद जय हिंद